हेलो और वेलकम दोस्तों आप सिरका स्वागट है टेख नियुस के एक और फ्रेस एपिसोड में आज मैं आपके लेके आया हूं गेमिंग और स्मार्ट स्पोन की दुन्यां से गौर्ट सारी मज़ेदार खबरें आज का हमारा जो पहला अपडेट है वह मिलता है मोटरोला की तरफ से मोटरोला की जो वन सिरीज है उसमें 16 जोन को एक डिवाइस एड़ होगा जो है मोटरोला वन फ्यूजन प्लस जिसमें आपको देखने को मिलेगी एक फूल एच्टी प्लस एच्टी डिस्प्ले और स्नेपड्रेगन 713 का चीपसेट जो कि आएगा 6GB RAM 128GB स्टोरेज के साथ फ्रंड में आपको टेखने को मिलेगा 16 Megapixel का पॉपप कैमेरी सेट अप बेक में आपको टेखने को मिलेगा इसके साथ अगला अपडेट हमको मिलता है जाओमी के तरफ से जाओमी स्माच तीवी के दुन्या में बहुत ही बढ़िया काम कर रहा है लेकिन अभी लीक के मुताबिक सप्टेमबर में आपको डिखने को मिलेगा उनकी तरफ से गेमिंग मोनिटर 24 इच का जिसकी रिफ्रे प्रीजेर्ट हमको सबसे पहले साथ अगला अपडेट में मिलता है मीडियाटेक की तरफ से अपना फ्रस्ट के स्मार्ट इए चीप सेट जू की है एस नाइन हंड्रेट और आपको बहुत ही अपने स्पार्ट दिखने को मिलेगा ऐसे में आप मुझे कमेंट में यह बताए स्मार्ट ट्रेटेस करने जाते हो तो आप रूषेसर दीखते हो तो जो है जो है प्रो स्मार्टवन आपको मलेगा विवो एस आपको डेखने को मिलेगा स्नैप्रक्ट त cheesy 5G वाला प्रोशेसर यानि कि ये headset 5G capable होने वाला है इसी के साथ आपको उसमें देखने को मिलेगी एक अंदर डिस्प्ले फिंगर प्रेट स्चैनर और जो चोड़ेट रहेगी वो है USF 2.1 याने की डेटा ट्रास्फर के स्पीड रहेगी बहुत ही बढ़िया एक सो अठाइस जीबी और दो सो चपन जीबी के डो एन में आए आट जीबी रहें के साथ मिलता है सैमसंग की जरब से समसंग ने हाली में अपना टैबलेट टैब एसीग्स इने में लॉंच कर लिया है लेकिन अभी अभी आप ब्लूटूट ऐसा जीपे टैब एस सेवन का भ फिर होनोर का ले लो वह इतना पसंद करते हैं या फिर आप छोटे से स्मार्टफोन में ही खुश है नेक्स्ट की बात करता हम बात में हो रहें एंडर्ट 11 के बारे में हाल ही में गूगल ने कंफर्म कर दिए हैं एंडर्ट 11 बीटा 1 का रिलिस का लेकिन वह अभी हाल में सि एपडेट को मिलेगा जो की हैं डिवो के तरफ से हमें धिशन को मिलेगा जो है कि तरफ से हमें च्थन economics अपडेट और fanpage ने और U.E.我् अबडेट को मिलेगा या यह एंड्डू सद्सक हमें को मिलेगा बनक्ल्स एउट और municipal अपडेट बताने का आपंडविट 11 के update को लेके excited है या फिर चले ठीक है update है जब आएगा तब ही यूज़ करें तो वह मिलती है gaming की दुनिया से Sony के PS5 gaming console की तरफ से जिसको कर लॉंच किया जा चुका है जिसे हमें देखने से साब पता चलता है सोनी इस साल टोटल डोवेरें लॉंच करेगा जो की एक होगा डिस्क सपोर्टेड और डिस्क होगा डिजिटल वर्जन इसके साथ चार हमें देखने को मिलती है पर से 3D वालेट्स हेटफोन और जो डियूल डेंड वालेट्स रिमोट कंट्रोल गेम्स की बात करें जो कि उन्होंने तीन गेम अभी हाल में बताई है जो कि हम इसमें प्ले कर सकते है जो कि है स्पाइडर मेन वरिजन फॉब इन्वेस्ट और इसके साथ जो तीसरी गेम है वह डेमन सोल और भी गेम हमको फ्यूचर में जरूर देखने को मिले की आगे खबर की बात करें तो वह हमें मिल रहे हैं सैम्संग की तरब से लिंक के मुदा कि भी सैम्संग की तरब से में बहुत ही जले एक फोन डीक्न मिल सकता है जो कि है सैम्संग स्कूर के मुताबिक अभी एक नया फोन को देखने हैं सैम्संग की तरब से सैम्संग में इंडिया में 831 स्मार्टफोन लाउंच किया था लेकिन के स्कूर के मुताबिक अभी एक नया फोन को देखने को मिलता है M31S के नाम से जिसमें आपको देखने को मिलेगा 6GB की रैम और एक्जन 611 वाला प्रोशेसर अभी हाली में नेक्स विप में सैम्संग ने बहुत सारे फोन लाउंच कर दिये और एक और निया लाउंच यानि मतलब सैम्संग तोटल कंफ्यूज किया जा रहा है हमको कौन सा फोन करी देखने को मिलता है जामी की तरफ से उन्होंने फिर से लाउंच कर दिया 65 वाट का चार्जर जो कि कहना है कि वह 20 से ज्यादा कॉंपैक्ट है उसके प्रिविए 65 वाट के वर्जन के मुकाबले जो च नहीं चलता लेकि ठीक है नेक्स्ट अप्रिट की बात के तो हम बात करने वाले विजर वेस के बारा में जिन्होंने कुछी दिनों पहले अभी जो अंडर डिस्प्ले के मेरेगा जो फॉस्ट मॉडल है वो दुनिया के समने रखा था इसी के सार्फ साथ जो एक्साइडमें जाएगे लेकिन फिर भी लॉंच होने वाला है हुआ कि तरफ से बहुत ही जले एक अंडर डिस्प्ली केमेरा वाला फोन नेक्स्ट मिलता है गूगल की तरफ से गूगल अभी गवर्मेंट अफ डिल ली और इंडिया के साथ मिलके बहुत ही बड़ी आ काम कर रहा है इस सकते हूं तो सर्च कर सकते हैं उसे के साथ साथ इंग्रीज नहीं साथ रिजन लैंग्वेजिस में अवेलेबल रहेगा इस दौरन हमारी प्राग्मतों से यह कि कि किसी को यह सेंटर सर्च करने की जरूरत ना पड़े गूगल पर या भी नेक्स्ट कबर की बात करने वाल है आगे बारे में इंडिया के जो सीओ है मार्टो सेटी उन्होंने आज यह ट्विट किया है जिसमें उन्होंने बताया है कि आप कोई भी रियल्मी का प्रोडॉक्ट अफलाइग मार्केट में खरीदे उसको रियल्मी डॉटकम पर जरूर वेरिफाई करें कि बहुत सारे ऐस आप क्षाइब करना इसे प्रोडॉक्ट में बीख रहे मैं तो कहता हूं आप और अपयो के पैसे गव बैठेवे इसके साथ आज के वीडियो में बस इतना है अगर आप कुछ व्पसंद रहे डाइक कि जिए अपने कहा चैनल को सब्सक्रायब करना मत बहुत पक्तर सब्सक पुलना क्यों कि मौट जल लाने वाले हैं अन्बोक्सिंग और रिव्यू का वीडियो रियल्मी के बट्स एर नियो का और मैं आपको मिलता हूं कर एक ऐसा ही मसादार टेक न्यूज में तब तक के लिए बाबाई स्टे हो